स्टूडेंट्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और फैराडेज लॉ में हमने देखा था कि हम जब मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज करते हैं किसी क्लोज लूप में या दोनों को रिलेटिव मोशन देते हैं, लूप या मैग्नेट को या परमानेंट मैग्नेट को, यानी मैग्नेटिक फ्लक्स हम उसमें चेंज करते हैं, सो वहाँ पर इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाता है। उस पर हमने डिटेल, डिटेल के साथ बात की थी। अब उसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का यहाँ पर हम एक प्रिंसिपल, सॉरी, एक एप्लीकेशन पढ़ेंगे कि किस तरह हम एक वोल्टेज को कम या इंक्रीज कर सकते हैं, वोल्टेज को स्टेप डाउन कर सकते हैं, उसको स्टेप अप कर सकते हैं। यानी Transformer एक्चुअली क्या करता है, वोल्टेज की वैल्यू को इंक्रीज भी कर सकता है या उसको डिक्रीज भी कर सकता है, ये उसकी स्ट्रक्चर पे डिपेंड करता है। सो Transformer पर हम बात करेंगे। जिस तरह के देखिए पावर प्लांट से हमें जो वहां पर जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है सो वो किलो वोल्ट्स में होती है। उसका पावर अगर आप देखें और फिर उसकी वोल्टेज देखें सो किलो वोल्ट्स में उसकी वोल्टेजेस होती है। तो घरों पर या शॉप्स में या ऑफिसेज में हम यूज करते हैं कम वोल्टेज, तो इसीलिए हम उसको क्या करते हैं, स्टेप डाउन करते हैं उसको, यानी उसकी जो वैल्यू है उसको हम डिक्रीज कर लेते हैं, स्टेप डाउन, स्टेप डाउन करते हैं उसकी वैल्यू को। या अगर बहुत कम वोल्टेज है, हमें ज्यादा कहीं पर चाहिए, तो हम Transformer को यूज करके उसको स्टेप अप भी कर सकते हैं, यानी उसकी जो वैल्यू है उसको हम क्या कर सकते हैं, स्टेप अप भी कर सकते हैं। सो एक्चुअली इससे हम वोल्टेज को क्या करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं। सो, यही प्रिंसिपल हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का। अब देखें एक सिंपल हमने फिगर दिखाया हुआ है, इसको आप कंसिडर कर लें। फिगर वन हमारे पास है, फिगर वन, फिगर वन में हमने दिखाया हुआ है एक आ, हमारे पास एक कोर है जो कि एक्चुअली यहाँ पर बाहर से आप ये एक रेक्टेंगुलर फॉर्म का आपको नजर आ रहा है। अगर आप प्लेन फॉर्म में देखें, यहाँ से रेक्टेंगुलर फॉर्म में जो बॉक्स नजर आ रहा है आपको, आप इसको स्क्वायर फॉर्म में भी ले सकते हैं। सो अब यहाँ पर अगर आप देखें दो हमने कॉइल्स लिए हुए हैं। इसके जो आपका जो लेफ्ट साइड है, देखिए यहाँ पर इस कॉइल को आप कंसिडर कर ले जो हमने रेड कलर में दिखाया हुआ है, राइट साइड पर ये कॉइल हमने दिखाया हुआ है, यानी अपोजिट एंड्स पर हमने दो कॉइल्स इसके इर्द गिर्द जो है वो रैप किए हुए हैं। अब देखिए ये कॉइल्स एक दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है फिजिकली, यानी एक दूसरे को टच नहीं करते, बल्कि हमने इन दोनों को एक दूसरे से इंसुलेटेड रखा हुआ है, ये एक दूसरे को टच नहीं करते, कोई कनेक्शन नहीं है दोनों में। लेकिन जो इन कॉइल्स के दरमियान जो मटेरियल हम यूज करते हैं वो एक्चुअली क्या होता है, आयरन का होता है। जो मटेरियल हम यूज करते हैं that is iron. और आयरन हमने पढ़ा था कि एक्चुअली क्या है, अ गुड मैग्नेटिक मटेरियल है। यानी अगर आप यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं या इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में, तो क्या होता है कि आयरन जो है वो मैग्नेटाइज हो जाता है। सो हम इजीली इसको मैग्नेटाइज कर सकते हैं, या यूं भी हम कह सकते हैं कि अगर आप एयर यूज करते हैं या बाकी चीजें यूज करते हैं नॉन मैग्नेटिक, तो वहां पर मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ कम होती है, लेकिन अगर आप मैग्नेटिक मटेरियल यूज करते हैं तो ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं, क्योंकि इसका अपना भी मैग्नेटिक फील्ड उस, उसी डायरेक्शन में अलाइन आ जाता है, उसी डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो जाता है। सो अगर आप देखें, सपोज मैं एक कॉइल को नाम देता हूं प्राइमरी कॉइल, लेट्स सपोज आप ये वाला कंसिडर कर लें, this is primary coil, primary इसको पी से डिनोट करता हूं, और जो नेक्स्ट वन है दैट इज सेकेंडरी कॉइल, इसको आप एस से सिंपली डिनोट कर सकते हैं, सेकेंडरी कॉइल है। अब देखिए नंबर ऑफ टर्न्स में आपको डिफरेंस नजर आ रहा है, जो रेड वाले हैं उसमें नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा है और जो आपको ब्लू वाले नजर आ रहे हैं उसमें नंबर ऑफ टर्न्स जो है वो कम है। अब देखिए अगर मैं इसको एक को प्राइमरी को जो है किसी सोर्स से मैं करंट प्रोवाइड करता हूं, यानी यहां पर एक्चुअली मैं क्या प्रोवाइड करता हूं, potential difference, V potential difference है या आप ईएमएफ कह सकते हैं। सो पोटेंशियल डिफरेंस मैं इसको प्रोवाइड करता हूं, वोल्टेज प्रोवाइड करता हूं, चूंकि ये प्राइमरी कॉइल है तो इसमें मैं जो वोल्टेज प्रोवाइड करता हूं उसको मैं डिनोट करता हूं वीपी से, ये वीपी है। अब देखिए जब हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक करंट इसको प्रोवाइड करते हैं तो क्या होता है कि इलेक्ट्रिक करंट की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। इस कॉइल के अंदर अगर आप देखें डायरेक्शन ऑफ करंट से आप easily right hand rule use करके वहां पर जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं। जिस तरह हमने सोलेनाइड में देखा था कि राइट हैंड के जो बाकी फिंगर्स है वो आप करंट की डायरेक्शन में रख के तब आपको मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन देगा। सो, आप यहाँ पर देखें सपोज करंट की जो डायरेक्शन है वो यू है इस कॉइल में, यानी यू कॉइल में यू जा रही है, तो आप देखें जो मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन होगा इस रूल के मुताबिक वो आप इजीली थंब से कैलकुलेट कर सकते हैं, जो कि अपवर्ड होगा यहाँ पर। और यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा, देखिए नॉर्थ पोल से यहाँ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, एक्चुअली उस फील्ड को हम लाइंस से रिप्रेजेंट करते हैं, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे प्रोड्यूस होंगे। अब हमने जो यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन दी है उसको हम फॉर सिंप्लिसिटी लेते हैं एक आइडियल कॉन्फ़िगरेशन, यानी हम यूं सपोज करते हैं कि कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो लूज नहीं करती, यहाँ से बाहर नहीं जाती, यानी magnetic field line, magnetic field जो है वो हमने उसमें लॉस को मिनिमाइज रखा हुआ है, उसमें कोई लॉस नहीं आता। मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है जितने यहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं उतने ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इसी कोर के अंदर, इसी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर यूं आते हैं। जो मैग्नेटिक फ्लक्स का आपको यहाँ पर डायरेक्शन शो हो रहा है, ये देखें यूं आते हैं। और यहाँ पर चूंकि हमने सेकेंडरी कॉइल रखा हुआ है, अब जैसे जैसे यहाँ पर चूंकि अल्टरनेटिंग करंट हम इसको देते हैं, जैसे जैसे अल्टरनेटिंग करंट की वैल्यू चेंज होती है वैसे उसके साथ मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ भी चेंज होती है। मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ चेंज होगी तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चेंज होंगे तो यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, और मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो इसमें ईएमएफ इंड्यूस होगा, जिस तरह के पहले हमने पढ़ा था।
कि जब ईएमएफ जो इंड्यूस होता है वो इस पे डिपेंड नहीं करता कि कितना मैग्नेटिक फील्ड है, बल्कि इस पे डिपेंड करता है कि मैग्नेटिक फील्ड चेंज कितना हो रहा है। अगर आप कोई कांस्टेंट फील्ड रख के आप बहुत ही स्ट्रॉन्ग कांस्टेंट फील्ड यहाँ पर अप्लाई कर लें, लेकिन अगर वो चेंज नहीं हो रहा, इस कॉइल के अंदर उसका मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज नहीं हो रहा, तो कोई इंडक्शन नहीं होगी ईएमएफ की। लेकिन अगर आप वीक करंट भी प्रोवाइड कर लें, सॉरी वीक फील्ड भी प्रोवाइड कर लें, लेकिन अगर वो चेंज हो रहा है तो वो ईएमएफ इंड्यूस कर सकता है। सो एक्चुअली डिपेंड करता है the changing of magnetic flux. So यहाँ पर चूंकि हमने इस सिस्टम को लिया हुआ है कि कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइन बाहर नहीं जाती, लूज नहीं करती, इसीलिए सारे मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस आयरन कोर की मदद से वो इस कॉइल से पास होंगे, और जब यहाँ पर मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा तो वो आइडियली यहाँ पर भी चेंज होगा, जो कि एक्चुअली इंड्यूस करेगा एक ईएमएफ, जिसको हम कहते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ। आप देख रहे हैं कि ये दोनों कॉइल्स एक दूसरे से इंसुलेटेड है, कनेक्टेड नहीं है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की मदद से हम इसमें इंड्यूस्ड ईएमएफ जो है वो यहाँ पर प्रोड्यूस कर रहे हैं। और इंड्यूस्ड ईएमएफ हमने देखा था कि जब हम नॉन इलेक्ट्रिक सोर्सेज से, अब देखिए यहाँ पर हम करंट से ही वो मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो चेंज इन मैग्नेटिक फ्लक्स की वजह से आ रहा है। सो एक नॉन मैग्नेट, एक नॉन इलेक्ट्रिक सोर्स है एक्चुअली, जो कि मैग्नेटिक फील्ड है वो यहाँ पर इंड्यूस कर रहा है मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड को, ईएमएफ को, तो इसीलिए इसको हम कहते हैं इंड्यूस्ड ईएमएफ। सो एक हमारे पास आ गया, यहाँ पर जो ईएमएफ होगा उसको हम प्राइमरी ईएमएफ कहते हैं, प्राइमरी ईएमएफ, इसको ईएमएफ पी से आप डिनोट कर सकते हैं। और जो नेक्स्ट इसमें इंड्यूस होगा उसको हम इंड्यूस्ड ईएमएफ कहते हैं, जो कि एक्चुअली आप ई एस से डिनोट कर सकते हैं। इसी तरह इस कॉइल में आप देखें जितने नंबर ऑफ टर्न्स होंगे उसको आप एन पी से डिनोट कर सकते हैं, number of turns in primary coil. इसी तरह जो नेक्स्ट में है उसको आप एन एस से डिनोट कर सकते हैं, number of turns in secondary coil. अब ये तो देखिए इसकी सिंपल हमारे पास वो जो डेटा है उसको हम यूं लिख सकते हैं, जो इसमें ईएमएफ्स आ रहे हैं, जो इसमें नंबर ऑफ टर्न्स है एटसेट्रा। अब देखिए अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ, अब अगर हम यहाँ पर इस कॉइल में मैग्नेटिक फ्लक्स की जो वैल्यू है या ईएमएफ हम कंसिडर कर लें, सो फर्स्ट जो हमारे पास कॉइल है प्राइमरी कॉइल, उसमें ईएमएफ की वैल्यू हम किस तरह लिख सकते हैं, अकॉर्डिंग टू फैराडे लॉ जो इसमें ईएमएफ की वैल्यू होगी वो हम लिख लेंगे EP is equal to minus, चूंकि लेंज़ लॉ से वो माइनस हम पुट कर सकते हैं, इंटू एनपी, एनपी और change of magnetic flux, with time, यानी एक्चुअली ईएमएफ डिपेंड करता है चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स पे। जितना आप ज्यादा उसको चेंज करते हैं उतना ज्यादा प्रोड्यूस होता है, कम चेंज करेंगे तो कम प्रोड्यूस करता है। एनपी नंबर ऑफ टर्न्स है, जितने नंबर ऑफ टर्न्स ज्यादा होंगे उतना ईएमएफ ज्यादा आएगा। इसी तरह जो नेक्स्ट में प्रोड्यूस होगा वो है ईएस सेकेंडरी कॉइल में, बिल्कुल इसी फॉर्म में होगा, लेकिन इसमें कॉन्फ़िगरेशन ये होगी, NS नंबर ऑफ टर्न्स उसमें डिफरेंट है। और बाकी हमने देखा कि जितना मैग्नेटिक फ्लक्स प्राइमरी में चेंज होता है उतना ही वहां पर सेकेंडरी में चेंज होता है। सो ये दोनों वैल्यूज एक्चुअली इक्वल हैं, क्योंकि हमने आइडियल कॉन्फ़िगरेशन जो है वो सपोज की हुई है, कोई मैग्नेटिक लाइन जो है वो लूज नहीं करती। अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं और उसके लिए आप देखिए किस तरह हम इसकी वैल्यू निकालते हैं, नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करते हैं।